विदिसा में एतिहासिक श्री राम लीला मेला का सुभारम हो गया है जहां सनिवार को सहर्वे धूमधाम से सिब बारात निकाली गई तो वही मकर संक्रांती के मौके पर आज भगवान राम लक्षमर और माता सीता गंगा दर्शन के लिए बेतवा चरण तीर्थ पर जाएंगे आज विमान में सवार होकर भगवान राम लीला परिसर के चरण तीर्थ मंदिर पहुँचे पिछले 121 वर्सों से विदिशा में राम लीला मेले का आयूचन हो रहा है आज मकर संक्रांती के मौके पर भगवान राम और लक्षमर गंगा दर्شन करने बेतवा नदी के तर्ण पर पहुँचे गाजे बाजे के साथ पालकी पर सवार होकर भगवान राम और लक्षमन को गंगा दर्शन कराये गए मेला समीती के सदस्य ने बताया कि राम लीला में नारद मोह और प्रताप भानु युद्ध की महिमा का मंचन किया जाएगा बुजुर्ग बताते हैं कि राम लीला 121 सालों से चली आ रही है यह मकर संक्रांती से ही सुरू होती है और संक्रांती पर सहर ही नहीं बलकि दूर दराज के गाउं के लोग भी बड़ी संच्छा में बेतवा में परविस्नान करने पहुँचते हैं हजारों लोगों की उपस्थिती में राम जी की जाकी इसी दिये निकाली जाती है जिस से सबको पता चल जाए कि विदिसा की राम लीला का सुभारम हो गया है सर्व सुविधायों नैशनल होस्पिटल समान तिराहा रिवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और ऑपरेशन की सुविधा उपलगत है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामय योजना का लाप आयश्मान जन आरों के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलगत है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलगत है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पटेल के द्वारा उपलगत करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करे 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करे 07662359974 या फिर संपर्क करे 860028859900 पर